नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं last question, that is question number 5। कह रहा है is it possible to design a rectangular park of perimeter 80 metre and area 400 metre square, if so find its length and breadth. Okay students, तो देखिए आपको क्या बोल रहा है कि एक रेक्टेंगुलर पार्क है इस तरीके से, ठीक, ये रेक्टेंगुलर पार्क है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, ये आपका रेक्टेंगुलर पार्क है और कह रहा है कि देखो भाई इस रेक्टेंगुलर पार्क का जो एरिया है, इस रेक्टेंगुलर पार्क का जो क्या है एरिया है, एरिया कितना गिवन है आपको, देखिए लिख देते हैं यहीं पे एरिया कितना गिवन है, एरिया गिवन है आपको 400 मीटर स्क्वायर, ये आपका एरिया है, ठीक है स्टूडेंट्स। और इसका पैरीमीटर, पैरीमीटर कितना गिवन है आपको, फोर पैरीमीटर कितना गिवन है 80 मीटर। देखो कुछ बच्चों को पैरीमीटर नहीं पता है, एरिया का मतलब ये जो टोटल सरफेस है, है ना, ये जो टोटल रीजन, ये जो आप रीजन देख रहे हो, ये जो शेडेड रीजन है ये एरिया है, है ना, इतना तो पता होगा। ये देखिए ये जो शेडेड रीजन है ये क्या आपका एरिया है, ओके। ये देखिए ये पूरा जो एरिया है ये कितना है 400 मीटर स्क्वायर है, ओके स्टूडेंट्स। चलो अब यहाँ पर पेरीमीटर का मतलब होता है कि रेक्टेंगुलर की बाउंड्री की लेंथ, मतलब समझो मान लो ये वाले रेक्टेंगल का नाम है रेक्टेंगल ए बी सी और डी, ओके स्टूडेंट्स, ठीक। तो पेरीमीटर का मतलब होता है A B plus B C plus C D plus D A, A B plus B C plus C D plus D A, okay students. तो मान लो मैंने इसकी लेंथ को एक्स अज्यूम कर लिया, मान सकता हूं भाई लेंथ कितनी एक्स मीटर से, मान लो भाई लेंथ कितनी एक्स है, ठीक, और ब्रेथ कितनी हो जाएगी वाई हो जाएगी, ठीक। तो बताओ पेरीमीटर कितना आएगा, पेरीमीटर का कितना आ जाएगा, देखो अगर ये वाई है तो ऑपोजिट वाली ये साइड भी कितनी हो जाएगी Y, opposite side of rectangle are equal. अगर ये एक्स है तो ये भी कितना हो जाएगा एक्स। जिनको पेरीमीटर का डायरेक्ट फॉर्मूला आता है वो डायरेक्टली लगा देंगे 2 in the bracket length plus breadth is equal to perimeter. मैं यहाँ पे करके दिखा रहा हूं आपको। पेरीमीटर का मतलब this x plus this y, ये जो बाउंड्री की लेंथ है this plus this plus this plus this, okay, x plus y plus x और plus y, x plus y plus x plus y, ठीक है, इज इक्वल्स टू यही क्या आपका पेरीमीटर है। तो ये पेरीमीटर कितना दे रखा है चेक कर लो, 80 दे रखा है, ठीक। एक्स प्लस एक्स होता है आपका टू एक्स और प्लस वाई प्लस वाई होता है आपका two y is equals to कितना दे रखा है 80, ठीक है, यही पैरामीटर क्या है 80। यहाँ से 2 कॉमन ले लोगे आप तो 2 कॉमन लोगे, ब्रैकेट में क्या बचेगा एक्स प्लस वाई। अब कुछ बच्चों ने डायरेक्ट ये स्टेप कर दिया होगा तब भी उनका सही है, क्या 2 in the bracket length plus breadth is equals to perimeter होता है। 2 लेंथ कितना है एक्स और ब्रेथ कितना माना है y is equals to 80 metre. अब सुनो मेरी बात ध्यान से बच्चों, देखो यहाँ पे आपके 2 वेरिएबल्स आ रहे हैं एक्स और वाई नाम के, तो या तो आपको इसको एक्स एक्स में चेंज कर लो या तो वाई वाई में चेंज कर लो, ठीक है ना। मतलब समझो या तो y की वैल्यू x के टर्म्स में निकाल लो या तो x की वैल्यू y के टर्म्स में निकाल लो, ठीक है। बता रहा हूं मैं क्या कह रहा हूं आपको, देखिए बच्चों ध्यान से, यहां से आगे आपके पास 2 in the bracket x plus y is equals to 80, okay. अब ये 2 उधर जाके डिवाइड कर देगा भाई, 2 ये पूरे ब्रैकेट में मल्टीप्लाई ना उधर जाके डिवाइड करेगा। सो यहां से x plus y is equals to कितना आ जाएगा 80 बाई 2, ठीक, 2 वन ज़ा टू और ये होगा 40, 40 अपॉन 1 कितना होता है 40। सो x प्लस वाई बराबर कितना हो गया 40।
ओके, अब ध्यान दे बच्चे, यहाँ से y तो ऐसे ही रहेगा और ये वाला x कहाँ जाएगा, राइट में। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा 40, यहाँ पे x कैसा है पॉजिटिव, उधर जाएगा नेगेटिव, ये लीजिए। तो y की वैल्यू कितनी आ गई 40 माइनस एक्स, मान लो ये इक्वेशन नंबर वन हो गई। तो y की वैल्यू आपने किसके टर्म्स में निकाल ली, x के टर्म्स में, ठीक। अब सुनो, एरिया कितना गिवन है 400 मीटर स्क्वायर, ठीक, और एरिया कितना होता है, एरिया आपको कितना गिवन है 400 मीटर स्क्वायर। एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक। एरिया कितना होता है, एरिया भाई रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। तो एरिया की जगह आपने क्या लिखा, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो length into breadth is equals to area, और एरिया कितना गिवन है 400। अब लेंथ की जगह कितना रखोगे, जाके फिगर में देखो, लेंथ की जगह एक्स रखोगे, लेंथ एक्स है और ब्रेथ कितना है, ब्रेथ आपने वाई अज्यूम किया था, so x into y is equals to कितना हो गया 400। अब ध्यान दो, यहां से एक्स तो एक्स रहेगा और इंटू वाई की जगह हम क्या रखेंगे 40 माइनस एक्स, वाई की जगह हम क्या रखेंगे 40 माइनस एक्स। भाई वाई की वैल्यू एक्स के टर्म्स में रखोगे तभी तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, ठीक। तो यहाँ वाई की जगह आपको ब्रैकेट में वाई की वैल्यू रखनी है कितनी, 40 माइनस एक्स, ठीक। तो 40 minus x is equals to 400, ये आ गया। अब एक्स को मल्टीप्लाई करो, x into forty forty x और माइनस एक्स इंटू एक्स होता है x square is equals to में 400, ठीक, ये हो गया। अब ध्यान दे बच्चे, ये वाला 400 या फिर एक काम करो इन सबको उधर ले जाओ, तो लेफ्ट में आपके पास जीरो बच जाएगा। कैसे, एक्स स्क्वायर उधर जाएगा पॉजिटिव, ठीक, फोर्टी एक्स उधर जाएगा तो नेगेटिव फोर्टी एक्स, और उधर 400 प्लस में तो पहले से ही लिखा हुआ था, सही है। अब जिसको नहीं समझ में आ रहा है भाई, इतना आसान भी है ना, पूरा चैप्टर हो चुका है, तो भाई आप एक काम करो, ये देखो forty x minus x square और 400 को लेफ्ट में ले आओ, लो minus four hundred is equals to में जीरो हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस एक्स स्क्वायर रीअरेंज करेंगे, माइनस एक्स स्क्वायर पहले लिखेंगे, फिर फोर्टी एक्स पॉजिटिव है इसको लिखेंगे, ठीक, और माइनस फोर हंड्रेड को लिखेंगे इज इक्वल्स टू जीरो। और ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। मैंने बताया था एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जब भी नेगेटिव होता है सारे साइन चेंज कर दो, तो एक्स स्क्वायर नेगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा, फोर्टी नेगेटिव पॉजिटिव था तो नेगेटिव हो जाएगा, और 400 नेगेटिव था तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये बन गई आपकी क्या, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ओके, अब देखते हैं, न्यू पेज लेते हैं बच्चों यहाँ से। क्वाड्रेटिक इक्वेशन कितनी है, x square minus forty x और plus four hundred is equals to zero. देख लीजिए कितना है, x square minus forty x और plus four hundred is equals to zero. अब इसको आप कंपेयर करोगे स्टैंडर्ड फॉर्म से, a x square plus b x plus c is equals to zero. यहाँ एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट कितना है, वन है, यहाँ एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट कितना है, ए। सो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन, एक्स का कोफिशिएंट बी, और यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट माइनस फोर्टी, तो बी की वैल्यू माइनस फोर्टी, सी की वैल्यू कितनी, फोर हंड्रेड। ये लीजिए, क्या दिक्कत है, ए बी सी आ गया आपका। अब आप b square minus four a c निकालिए, ठीक, discriminant b square minus four a c निकालिए। बी स्क्वायर, बी कितना है, माइनस फोर्टी, तो माइनस फोर्टी का स्क्वायर, ठीक, बी का स्क्वायर यानी कि माइनस फोर्टी का square into minus four into a into c, a कितना है वन और सी कितना है फोर हंड्रेड। सॉल्व करो। अब ध्यान दो बच्चों, माइनस फोर्टी का स्क्वायर पॉजिटिव में आएगा यानी कि minus forty into minus forty, minus minus plus forty into forty कितना होता है, फोर फोर जा सिक्सटीन, और डबल ज़ीरो आ जाएगा, ठीक? Sixteen hundred minus four four जा कितना होता है? Sixteen, four into one four, four four जा sixteen hundred, sixteen hundred minus sixteen hundred कितना आ गया? ज़ीरो आ गया। यानी कि आपका जो B square minus four A C वो जीरो के इक्वल है। तो जब B square minus four A C zero के इक्वल होता है तो roots are real and equal, ठीक? Roots are real and equal. और अगर आपने हमारी क्लासेस ध्यान से करी हो तो मैंने आपको बताया था कि जब भी roots are real and equal होते हैं तो x की वैल्यू आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, ठीक? और वो डायरेक्ट हम कैसे निकालते हैं? X की फर्स्ट वैल्यू भी कितनी आती है? Minus two by minus B by two A, और x की दूसरी वैल्यू भी कितनी आती है? Minus B by two A. जिनको नहीं पता कॉपी में नोट लगाओ। अगर b square minus four A C zero के इक्वल होता है तो रूट्स रियल एंड इक्वल होते हैं, यानी कि एक्स की दोनों वैल्यूज रियल होंगी, इक्वल होंगी, यानी कि दोनों सेम होंगी। तो दोनों वैल्यू कैसे निकालते हैं? X is equal to minus b by two A से फर्स्ट वैल्यू और x is equal to minus b by two A से आपकी सेकंड वैल्यू आती है। दोनों वैल्यू सेम फॉर्मूले से आपकी आती है। Okay, so x is equals to minus ऐसे ही लगा रहेगा और बी की वैल्यू कैसी है चेक कर लो, माइनस फोर्टी। तो ये वाला माइनस ऐसे ही है और बी कैसा है? माइनस है, तो minus minus forty by two into A, A कितना है जाके चेक करिए, वन। तो यहाँ से आ जाएगा माइनस माइनस प्लस, यानी कि forty by two into one is two, two one ज़ा टू और टू जीरो, तो ट्वेंटी अपॉन वन कितना होता है? ट्वेंटी होता है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाती है यहाँ से? ट्वेंटी आ जाती है, ठीक, ट्वेंटी क्या मीटर्स। तो इस तरीके से बच्चों आपकी जो लेंथ है वो कितनी आ गई? ट्वेंटी मीटर। अब यहाँ से भी एक्स निकालोगे तो सेम ट्वेंटी मीटर ही आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये आ गई आपकी लेंथ, क्योंकि आपने एक्स को क्या माना था? लेंथ माना था, ठीक है। अब ब्रेथ क्या थी जाके चेक करिए क्वेश्चन में। तो यहाँ पे मैं फाइनल आंसर कर रहा हूँ ब्लू कलर से, आंसर में ध्यान देंगे। ऐसा रेक्टेंगल बनाना पॉसिबल है, नंबर वन पॉसिबल है क्योंकि roots are real and equal. तो लेंथ कितनी हो जाएगी? लेंथ क्या था आपका चेक करिए, लेंथ कितना था एक्स, और एक्स कितना आया है ट्वेंटी मीटर्स, यानी कि आपकी लेंथ कितनी है ट्वेंटी मीटर्स और ब्रेथ कितनी है वाई है। ब्रेथ को निकाल के दिखाइए यहाँ से, लेंथ तो चलो गया ट्वेंटी मीटर, ठीक, और ब्रेथ कितना हो जाएगा? ब्रेथ बच्चों कितना था वाई था, लेकिन वाई कितना था चेक करो, वाई की वैल्यू एक्स के टर्म्स में कितनी थी फोर्टी माइनस एक्स, ठीक, तो फोर्टी माइनस एक्स कितना है, एक्स है आपका ट्वेंटी, तो फोर्टी माइनस ट्वेंटी कितना आ गया ट्वेंटी मीटर आ गया, यानी कि लेंथ भी ट्वेंटी मीटर है और ब्रेथ भी कितनी ट्वेंटी मीटर। अब कुछ बच्चे बोलेंगे तो सर ऐसा क्यों बनाया, हमें क्या पता कि आंसर क्या आएगा, ठीक है ना भाई। उसने बोला रेक्टेंगुलर पार्क, ठीक है स्क्वायर हो गया ये, क्योंकि जितनी लेंथ है उतनी ब्रेथ है, ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक, स्क्वायर है कोई बात नहीं है भाई, स्क्वायर भी तो रेक्टेंगल होता है, पढ़ा होगा आपने नाइन्थ क्लास में, स्क्वायर भी क्या होता है स्पेशल टाइप का रेक्टेंगल होता है, स्क्वायर स्पेशल टाइप का रेक्टेंगल होता है। यस सर, जब किसी रेक्टेंगल में लेंथ ब्रेथ के इक्वल हो जाती है तो वो स्क्वायर बन जाता है, तो इसको रेक्टेंगल बोल सकते हो आप, कोई बात नहीं है, स्क्वायर भी क्या होता है रेक्टेंगल होता है। ओके, ये आपका फर्स्ट पेज है, लेंथ भी ट्वेंटी, ब्रेथ भी ट्वेंटी, और ये आपका सेकंड पेज है, ये लीजिए, ओके नोट कर लीजिए।